कल मुख्यमंत्री जी ने जो कोर्ट में कहा, उसमें उन्होंने कहा कि ये पूरी की पूरी जांच जब से शुरू हुई तब से असली शराब घोटाला शुरू हुआ। और दो कारण हैं कि ये जांच चलाई जा रही है। पहला कि इस जांच के नाम पे ईडी जो है वो आम आदमी पार्टी के ऊपर भ्रष्टाचार की बदनामी चिपका सके, एक स्मोक स्क्रीन बनाई जा सके और उस स्मोक स्क्रीन के पीछे ईडी एक एक्सटॉर्शन रैकेट चलाए, पैसे की वसूली का धंधा चलाए। और मुख्यमंत्री जी ने बताया कि उनके खिलाफ जितनी भी गवाहियां हुई हैं, जैसे मगुंटा रेड्डी की, राघव रेड्डी की, शरत रेड्डी की, इन तीनों ही गवाहियों में देखा गया कि पहले इन सब ने ईडी को अपने बयानों में कहा कि ArvindKejriwal का कोई लेना देना नहीं है, उन्होंने अरविंद जी के विषय में कोई गलत बात नहीं कही, बार-बार उनके बयान लिए गए। मगर जब ऐसे करोड़पति उद्योगपतियों के बेटों को जेल में डाला गया और छह-छह महीने तक जेल में रखा गया तो बाप टूट गए। और फिर किसी ने अपने सातवें बयान में ये कह दिया कि ArvindKejriwal से वो मिले, किसी ने चौथे बयान में कह दिया। तो ArvindKejriwal जी का अदालत से सवाल था कि जब सारे बयान ऐसे हैं जिसमें मेरे खिलाफ कोई बात नहीं कही गई, तो ईडी ये कैसे तय कर सकती है कि किसी बयान को तो वो कूड़े के डब्बे में डाल देंगे और जैसे ही एक बयान अरविंद जी के खिलाफ आ जाता है तो उसको वो कोर्ट में दाखिल कर देंगे। ये ताकत ईडी के पास कैसे है, ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा। सारे के सारे बयान जो हैं कोर्ट के सामने रखे जाने चाहिए।